ललन्स इंडी आप बोले हैं कि जीडियू के रास्टिया थे अब भेवार में वार्जेडी के नेता है तो आर्जेडी के नेता होने का गुन उनके अंदर धीरी धीरे आ रहा है इसलिए अपना पकवास करते हैं बाकि कुछ नहीं अब इस सवाल का जवाब देंगे तो आप लोगी खायेगा जितना भर से जूट अंदर को सब्सक्राइब लेकिन जिस तरह से बिहार की सरकार ने कानून बनाकर कहा कि सराब बंदी तो सिर्फ सिर्फ कानून बनाने से यह काम संब्ब नहीं कानून का इस्तेमाल आज सरकारी अदिकारी चाहिए पुलिस के हो या एक्सआईस डिपार्टमेंट के अधिकारी इस लोग अपनी ये भरने में इस कानून का स्तिमाल कर रहे हैं और गरीव जंता को प्रिसान कर रहे हैं इस कानून का इस रूप में लोग दूहीं प्रोफी ओक्यों कर रहे हैं कि कैसे बंद होगा इसके लिए किसरूआइंगे विजार करें कि शुरुवात कमसे हुए जिस भक्त केस मुकदमा इनके उपर शुरू हुआ तो कौन लोग कोट में गए थे किसी भी आइसे जाच हो गोट में गए थे मानिये ललंसिंग जी मानिये सीवान अंतिवारी जी यही लोग गए थे जो लोग आज आरजली के आगे पीछे घूम रहे हैं यही लोग गए थे कोट में ना तो इन ही लोगों के कारण बात यहां तक पहुंची है तो आज अगर कह रहे हैं तो नितीज जी सीधे तवर बोल दें कि चारा घोटाला नहीं किया है लालू जी ने सीधे कह दें अगर लग रहा है इनको कि सर केंद्रिये एजंसी इनको परिशान कर रहे है तो सीधे कह दें नितीज जी चारा घोटाला नहीं किया है लालू जी ने और जो कुछ भी हम इतने दिन तक कहते रहे हम ने गलत किया हुल दें नितीज जी पुरही घोजना करते हैं यह हमारी राजनीत का अब आफसान होने वाला है तो जब राजनीत से बाहर होने की बात या राजनीत समाप्त हो गई उनकी इस तरह की भुजना कुद ही कर रहे हैं तो उसके बाद कहां सबाद हो जो आप लग का मिशन था मतलब आपकी जो मिशन थी वो पूरा नहीं हुआ नितीज जी फिर वही सरकार में चले गया उनी घटबंदन के साथ चले तो आप अलग हो गए तो क्या नितीज कुमार फिर NDA में जाएंगे अभी आप अंडिये में ये लेकिया नितीज कुमार जी का अब राजनीत के चदर में मार्किट वहल्यू जीरो हो गया अब जीरो हो गया तो फिर कहीं रहें उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है अब उसी एलाइंस का बैटक में जैसे बदाया जारा है कि संजोजक को लेकर माड़ा पिटी हो रही है या कुछ बाती आ रही है या इसी से समझे लिजिए ना कि कलपना लोग कर रहा है मंदिर बनाने की और बतासा के लिए पहले ही जगरा सुरू कि गटबंधन क्या चलना है अब संज बन्धन का लीडर कोन हो भावी परधान मंत्रिक के रूप में किसके नाम की घोसना की जाए यह सवाल जब आएगा तब क्या इस्तिति इन लोग की हो कुल मिल आजू लाकर इन लोग का जो एक सरसाइज है उसका कोई अर्थ नहीं सब लोग जो भी इसमें है अधिकान सुनो अपने अपने राज्यों में खास करके लोग सभा चुनाओं में उनकी क्या दुरुगती होने वाली है सब लोग को मालूम है तो इसलिए एक अपने पक्ष में महावल बनाना चाहते हैं बाकी और कुछ भी नहीं होना है आज की तारिफ में 2024 लोग सभा चुनाओं के लिए चया है भारत का परधान मंत्री वही बनेगा झो आज भारत के परधान मंत्री कोई रभी मैचे नरेंद्र मोदी जी के सामने कॉइज चुना होती नहीं है अगला चुनाओं जो 24 में होगा उसमें नरेंद मोतीची परधान मंतरी भारत के बनेंगे यह हत्ता है बागी इन लोग के अगर इस तरह से अभी बिपक्शियो के एलाइंस है या फिर एंडिये के अलाइंस है तो बिहार में 40 सीटों पर क्या होगा किके चाहती है जन्रणना में तो सब पार्टी के लोगों ने साथ दिया है ना इसमें कोई एक पार्टी का सवाली नहीं जब आपको याद होगा कि ज सभूस्षी ऑैन्ड दिया-म्टल सुख्यस Saltake ज़नता का मामला है इसलिए इसके चलते किसी को बोट ले नहीं लिए हर की सीटों पर क्या होगा चाहिए 2024 के चुनाव में चालिस में चालिस में से ये काध अपवाद साइद कहीं इधर उधर हो जाए बढ़ना सभी जगा इंडिया की मिद्वारों की जीत हो जाए